हाय, मेरा नाम Kumud Kishore है और इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, India that is Bharat, Bharat अर्थात India. सो, क्यों था ये न्यूज़ में, क्यों है न्यूज़ में? रिसेंटली हम लोग जैसा कि देख रहे हैं, जान रहे हैं कि India जी ट्वेंटी को इस बार होस्ट कर रहा है और इस होस्टिंग में India ने जितने भी फॉरेन स्टेट्स के लीडर को इनविटेशन भेजा है उसमें प्रेसिडेंट ऑफ Bharat कह के संबोधित किया है। जनरली हमारे यहाँ प्रैक्टिस ऐसा था अभी तक कि जब भी हम लोग इंग्लिश लेटर भेजते थे किसी भी कम्युनिकेशन में तो हम लोग प्रेसिडेंट ऑफ India ऐसे करके लिख के भेजते थे। ये बहुत ज़्यादा डिबेटेबल और इतना बड़ा इशू नहीं था या है अभी भी। सो, बस एक इस लेटर के बाद एक आपका डिबेट शुरू हो गया कि हमें Bharat वर्ड यूज़ करना चाहिए अपने देश के नाम के लिए और हमें India वर्ड नहीं यूज़ करना चाहिए, डिस्करेज करना चाहिए। India वर्ड यूज़ करने से कहीं ना कहीं हमें ये लगता है कि हम लोग आज भी कॉलोनियल माइंडसेट में जी रहे हैं। तो this is the basic beginning of the topic. और let me just make clear कि इस टॉपिक में मैं जस्ट India और Bharat जो नाम है उसके Historical Evolution, कल्चरल Significance, कैसे लोगों के साइकोलॉजी में ये दोनों नाम कनेक्ट हुए हैं अभी तक, right from the beginning of ancient India like Indus Valley civilization से लेके अभी तक, तो ये हम लोग लेंथ एंड ब्रेथ पे देखेंगे। सो, इसको बिगिन करते हैं इंट्रोडक्शन से। ओके, तो इंट्रोडक्शन ये है कि इंडिपेंडेंस के बाद जितने भी हम लोग इधर देखे लास्ट के जितने भी डिकेट्स हैं, तो India और Bharat दोनों वर्ड इक्वली लोगों को patriotic feeling, connection, love feeling जो है दोनों बराबर गेन करते हैं, लोगों को अटैचमेंट फील होता है। और आप पूरे भी जितने भी लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी में चले जाएं, लाइक अगर आप हिंदी रीजन में चले जाएं या फिर साउथ India के डिफरेंट लैंग्वेज रीजन में चले जाएं, द्रविडियन लैंग्वेज रीजन में चले जाएं या ईस्टर्न लैंग्वेज में आ जाएं, सभी जगह India और Bharat को लगभग बराबर यूज़ किया गया है। ऐसा कहीं पे कभी डिफरेंसेस नहीं है कि हमें India यूज़ करना है या Bharat यूज़ करना है सोसाइटी लेवल पे। सो सिमिलर ट्रीटमेंट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी दिया गया है, लाइक कि अगर आप देखें English version of the constitution तो उसमें हम लोग लिखते हैं India that is Bharat. वही अगर आप हिंदी वर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे तो वहाँ हम लोग लिखते हैं Bharat अर्थात India. तो ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन है। इसका हम लोग जो ब्रॉड आउटलाइन है कि हम लोग देखेंगे कि ancient टाइम में कैसा था India Bharat का जो भी था प्रोनाउंसिएशन या नाम, या फिर medieval टाइम में क्या था, फिर British जब आए तो फिर India Bharat का जो रेफरेंस है या Hindustan एक और नाम है, लोग कैसे यूज़ कर रहे हैं, नेशनल मूवमेंट में इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है, कैसे लोग कनेक्ट होते हैं इस तीनों नाम से, दोनों नाम से। फिर इंडिपेंडेंस के समय अगर क्या है विवाद, India पाकिस्तान के बीच एक छोटा सा डिबेट है India का नाम लेके। फिर बाद में हम लोग एक 58 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में आएंगे, जहाँ पे फिर एक बार ये निकल के आता है, जस्ट, जस्ट एक रेफरेंस है, ऐसा कुछ डिबेट नहीं है उस समय भी। और फिर इसी को एक हम लोग अपना India का जो सॉफ्ट पावर है जो भी है उसको कनेक्ट करेंगे ग्लोबल परसेप्शन में और आईआर के पर्सपेक्टिव में देखेंगे। ओके, तो चलते हैं ancient टाइम में। सो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि जो ग्रीक स्कॉलर्स हैं, ठीक है, जो ग्रीक स्कॉलर्स हैं वो इंडस के रीजन, जो इंडस रिवर है उसके आसपास के जो लोग हैं उन्हें इंडियन कहते थे। यानी कि इंडियन वो है जो इंडस के आसपास रह रहे हैं, इंडस रीजन में रह रहे हैं, इंडस के ईस्टर्न डायरेक्शन या साउदर्न डायरेक्शन में। और हम लोग ancient टाइम में ये भी देखे हैं कि इस रीजन में एक बहुत ही अच्छी सिविलाइजेशन फ्लोरिश करती है, इंडस वैली सिविलाइजेशन। ये काफ़ी एडवांस और अर्बन सिविलाइजेशन है। ये अपने मैच्योर फेज में कम से कम हज़ार साल तक फ्लोरिश करती है। ये बाद में फिर डिक्लाइन भी करती है। तो ये आपका ऑलमोस्ट लगभग 2800 से 1700 बीसी में डिक्लाइन करती है। तो ये अभी आप देखेंगे तो इसके जो एक्सकवेशन साइट है, जो India के नॉर्थ वेस्टर्न साइड है, उधर आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन का लोकेशन दिखेगा। और जब ये सिविलाइजेशन डिक्लाइन करती है तो यहाँ के लोग फिर से एक विलेज लाइफ में आ जाते हैं और ये ईस्टवर्ड माइग्रेट करने लगते हैं। कहने का मतलब है कि India का जो आप गंगेटिक वैली रीजन देख रहे हैं उधर आने लगते हैं। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं तो फिर एक आता है कि तकरीबन 250 साल बाद आर्यंस आते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। तो इंडस डिक्लाइन होता है, उसके 250 साल बाद आर्यंस आते हैं और आर्यंस के आने के बाद ही हमारा जो Vedic कल्चर है वो शुरू होता है। लाइक ऋग्वेदा उसी समय का लिखा हुआ लिटरेचर है, काफ़ी सैक्रेड लिटरेचर है उस समय का। और आर्यंस का जो भी है लाइक सोशल लाइफ या पॉलिटिकल लाइफ, ये इनिशियली एक ट्राइबल लाइफ है, ट्राइबल एंटिटी के रूप में है, छोटे-छोटे ट्राइब्स में है, काफ़ी ज़्यादा ट्राइब्स हैं। तो उन्हीं में है कि आपका ऋग्वेदा संहिता जो बोलते हैं लिटरेचर, उसमें एक रेफरेंस है बैटल ऑफ टेन किंग्स। तो बैटल ऑफ टेन किंग्स में क्या हो रहा है कि एक किंग है सुदा, सुदा जो है एक भारता ट्राइब से बिलोंग करता है। ये किंग बैटल जीतता है, अगेंस्ट में होते हैं 10 किंग उसके अलायंस के हराता है। तो ये, ये जो किंग सुदा है वो अलायंस ऑफ टेन किंग्स को हराता है, ये विक्टोरियस निकलता है और वहीं से फिर आपका जो भारता नाम है India में वो कैरी हो जाता है। उसके बाद जो लेटर जितने भी आए आपका मतलब राष्ट्र बन रहे हैं या जनपदा बन रहे हैं या जो भी टेरिटोरियल एंटिटी बन रहे हैं, तो वो आपका माइथोलॉजिकल लेवल पे कहीं ना कहीं फिर वो भारत ट्राइब से लिंक किया जाता है।
लाइक अगर आप महाभारत का मैथोलॉजी में देखेंगे तो उसमें जो कुरु डायनेस्टी है वो भी कहीं ना कहीं मतलब Bharat से लिंक किया गया है। तो ये हम लोग देख लिए ancient टाइम पे। ये आप मैप पे देख सकते हो कि ये इनिशियली जो आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन है इस एरिया में है, India का जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है। फिर जब डिक्लाइन है तो सेंट्रल एशिया इधर से आपका जो है आर्यंस वो आते हैं, इधर आपका इसी एरिया में इनिशियली बिगिन करना शुरू करते हैं। आपका इधर जो भी है एक हिंदू कुश का रीजन है उसको क्रॉस करते हुए आते हैं। तो हम लोग ancient टाइम पे ये देख लिए। अब medieval टाइम में आते हैं। तो medieval टाइम मुगल का जो शासन बिगिन हो रहा है almost beginning of the sixteen century. तो मुगल अपने ऑफिशियल कम्युनिकेशन में Hindustan वर्ड का ज़्यादा नाम इस्तेमाल करते हैं। Hindustan वर्ड कहने का मतलब है कि इनका पर्शियन कल्चर का इन्फ्लुएंस या पर्शियन कल्चर से एलिजियंस काफ़ी ज़्यादा है। और इसके history में अगर हम लोग चलें तो जो पर्सिया का कल्चर रहा है तो पर्शियन ancient टाइम से ही, लाइक बिफोर क्राइस्ट के टाइम से ही पर्शियन जो है सिंधु को, जो सिंधु के लोग थे उसे हिंदू कहते थे। सिंधु यानी सिंधु जो है आपका इंडस का संस्कृत नेम है और ईरानियन स को ह बोलते थे, तो इसलिए स जो सिंधु है वो हिंदू नाम से वो लोग बोलना शुरू किए और इस तरीके से हमारा वो Hindustan वर्ड जो कंट्री का नाम है वो आगे निकल के आता है, जो मुगल के टाइम में काफ़ी फेमस होता है। फिर आगे बढ़ते हैं तो हम लोग फिर देखते हैं कि आपका जो British है, British अराइवल शुरू हो जाती है। British सोलह सौ एडी के बाद आना शुरू करते हैं as a trader, but in eighteen century, mid eighteen century में बैटल ऑफ प्लासी के बाद उनको, उन लोग अपना एक साम्राज्य स्टैब्लिश करना शुरू करते हैं। तो British भी India, इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट को India ही कह के बुलाते हैं। तो British का India कहने का जो पर्पस है वो सिंपल बस एक ज्योग्राफिकल रेफरेंस है, कॉलोनियल रेफरेंस है, बहुत कुछ इमोशनल कनेक्शन नहीं है। That is just कि हाँ इंडियन सब कॉन्टिनेंट को अक्वायर करना है, दिस इज India. वो अपने ग्रीक लिटरेचर से रेफर कर रहे हैं और India को India बोल रहे हैं। फिर आपका जो असली है, आपका अगर आप देखोगे जो मेजर एक India का कल्चर बिगिनिंग है, रिकॉग्नाइजेशन बिगिनिंग है modern टाइम में, वो है nationalism, राइज ऑफ nationalism, जो आपका मिड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी में बिगिन होता है। तो India के जो नेशनलिस्टिक लीडर है, रिफॉर्मर है, थिंकर है, ये इस फेज में ऑल ओवर India को इमोशनल लेवल पे यूनाइट करते हैं। और इंडियंस को यूनाइट करना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क था उस समय, क्योंकि India का जो भी सोसाइटी लेवल पे था वो बहुत ज़्यादा डिवीज़न था और डाइवर्सिटी भी था। ये डाइवर्सिटी और डिवीज़न आप देख सकते हैं कि लाइक रिलीजियस लेवल पे सोसाइटी में हिंदू है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, सिख है। फिर आप लैंग्वेज लेवल पे देखेंगे तो लैंग्वेज तो काफ़ी सारा था, कहीं पे हिंदी है, कहीं पे मराठी है, कहीं बंगाली है, तो कहीं कन्नड़ है, देर आर सो मेनी। फिर हमारा सोसाइटी में कास्ट सिस्टम था, तो कास्ट का भी एक बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस था, डिवीज़न था, लाइक ब्राह्मण है, नॉन ब्राह्मण है। फिर दलित का एक history है, सेपरेशन है, तो वो मतलब एक दूसरे को, इस सोसाइटी को यूनाइट करना टफ था इस history में। और फिर जो मॉडर्न इंडियंस जो आए, जो वेस्टर्न एजुकेशन को अक्वायर किए, तो उनका भी जब एजुकेशन आया तो उनके अंदर भी एक नए आइडियोलॉजी को लेके डिफरेंसेस आ गए। Like somebody wants to pursue communism, somebody wants to pursue socialism, तो कोई रिवॉल्यूशनरी पाथ और कोई गांधीयन तरीके से आगे बढ़ना चाह रहा था। तो जब ब्यूटी जो ये था आपका, अगर देखें इतनी डाइवर्सिटी के बाद भी जो इंडियन nationalism अचीव हुई, तो इसमें सबसे बड़ी ब्यूटी है इंडियन लीडर्स, जिन्होंने यहाँ के डाइवर्सिटी को पूरी तरीके से रेस्पेक्ट किया, कोई डिफरेंस नहीं किया और इस पूरी डाइवर्सिटी को एक साथ ले चलते हुए India का यूनिटी अचीव किया। तो आप कह सकते हैं कि <clears throat> इंडियन लीडर्स जो थे, जो भी आपका ये अगर आप हम लोग जो टॉपिक है India, Bharat और Hindustan, तो इसके पीछे के जितने भी कल्चरल सेंटिमेंट्स हैं, जो पीपल अटैच्ड हैं, वो उनको बराबर इंपॉर्टेंस दिया, कोई उसमें डिवीज़न नहीं कि हाँ ये हम लोग को परस्यू करना है। So Indian leader kind of एक काफ़ी ज़्यादा आप बोल सकते हैं इनलाइटेड वैल्यूज़ पे, मोरल वैल्यूज़ पे India का यूनिफिकेशन किए थे। <clears throat> ऑब्वियसली ये यूनिफिकेशन आगे चल के डिफरेंसेस भी आती है, जो कि हमारा इंडिपेंडेंस के टाइम पे आप देख सकते हैं कि हमारा इंडिपेंडेंस एक पार्टीशन के साथ आता है, जिसमें India एंड पाकिस्तान का जो बंटवारा हम लोग देखते हैं। तो इसमें एक डिबेट निकल के आता है कि पाकिस्तान के जो लीडर हैं वो उनका बोलना है कि Hindustan या Bharat, India को मतलब India कोई नाम नहीं होना चाहिए, हमें Hindustan या Bharat नाम चूज़ करना चाहिए और वो लोग पाकिस्तान रखेंगे। उनका जो भी रीज़न था, लॉजिक था, वो ये था कि British India एक आपका पहले का स्टेट है जिससे टूट के दो डोमिनियन निकल के आ रहे हैं, वो हो जाएगा आपका India एंड पाकिस्तान, या फिर आपका जो भी बोल लो आप Hindustan है और पाकिस्तान, ठीक है। बट यहाँ पे इंडियन लीडर्स का पोजीशन ये था कि नहीं, हम लोग डोमिनियन और ये ब्रेक होने से पहले हम लोग सक्सेशन बन रहे हैं, मेन स्टेट है जो British India रूल थी, जो हमारी पॉलिटी बनी, nationalism हुई, तो we are the main state, so हम लोग एज इट इज सक्सीड करेंगे। पाकिस्तान जो है वो हमसे अलग होने की वजह से बन रहा है, वो एज सच कि वो हमसे ये एक छोटा सा पार्ट है, एक बड़े से मतलब ज्योग्राफिकल एंटिटी से पाकिस्तान एक छोटा सा पार्ट निकल रहा है, so they are just forming as secession.
और जब हम लोग सक्सीड करेंगे तो हम लोग का जो भी इंटरनेशनल स्टेटस है या यूनाइटेड नेशन से जो हमारा मेंबरशिप है या जो भी इंटरनेशनल फोरम पे हमारा रिकॉग्निशन है, वो एज इट इज़ जो British India का था वो हम लोग इनहेरिट करेंगे, एक्वायर करेंगे, बट पाकिस्तान उसे नहीं एक्वायर करेगा और पाकिस्तान को शुरू स्क्रैच से उस चीज़ को अचीव करना होगा। <clears throat> इंडिपेंडेंस के बाद ऐसा ही हुआ, India ने इंटरनेशनल लेवल पे सारी चीज़ें एक्वायर की एज इट इज़ जैसा पहले था आपका आज़ादी के लड़ाई के समय, और पाकिस्तान को सब कुछ एक्वायर करना पड़ा। फिर हम लोग यही India Bharat ऐसा कुछ डिबेट नहीं था, बट India Bharat का एक रेफरेंस आता है आपका आगे चल के 1987 में फिफ्टी एथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। फिफ्टी एथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में क्या होता है कि आपका ये <clears throat> प्रेसिडेंट को एक पावर है कि वो गवर्नमेंट के जितने भी अथॉरिटेटिव टेक्स्ट है उन्हें हिंदी में पब्लिश करा सकता है और वो सारे हिंदी टेक्स्ट जो होंगे वो लीगली मान्य होंगे। तो इसी आपका अमेंडमेंट एक्ट के तहत हिंदी वर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को पब्लिश किया जाता है। तो उस हिंदी वर्जन ऑफ पब्लिकेशन में जो है वो India का नाम जो आर्टिकल वन हम लोग लिखते हैं उसमें लिखा गया है Bharat अर्थात India. यानी जब हम लोग हिंदी लिख रहे हैं तो क्या लिख रहे हैं, Bharat को प्रोमिनेंस दे रहे हैं, पहले Bharat लिख रहे हैं इंपॉर्टेंस। वही जब आप इंग्लिश वर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो पहले से चलती आ रही है उसको जब हम लोग लिखते हैं तो India that is better, that is Bharat, तो वो India जो इंग्लिश वर्ड है उसको पहले प्रोमिनेंस और इंपॉर्टेंस दे रहा है। तो ये इक्वली इंपॉर्टेंस देने की वजह से हमारे जो प्रैक्टिस निकल के आया है कि जब भी हम लोग कम्युनिकेशन किया डोमेस्टिक लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे, तो अगर हम लोग इंग्लिश लेटर किसी को भेज रहे हैं तो वहाँ पे लिख रहे हैं India, और अगर कहीं पे हिंदी लेटर भेज रहे हैं तो वहाँ पे लिख रहे हैं Bharat. और ये प्रैक्टिस आपका चल रहा था। इनफैक्ट अभी आप रिसेंट जो देखोगे India और ग्रीस का जो ज्वाइंट स्टेटमेंट निकल के आया, जो प्राइम मिनिस्टर का विजिट, विजिट था ग्रीस में, तो उसमें भी हम लोगों ने वैसे ही परस्यू किया, मतलब इंग्लिश लेटर में India लिखा गया है और जहाँ पे हम लोग अगर डोमेस्टिक लेवल पे कहीं पे लिख रहे हैं तो Bharat लिख रहे हैं। अब अब ऑब्वियसली थोड़ा सा हम लोग इसका अगर देखें तो समराइज करें एक कल्चरल पोजीशन पे, तो India की एक बहुत लंबी history है। काफ़ी लोग बाहर से आए, काफ़ी लोग यहाँ के हो के रह गए, तो एक डाइवर्सिटी बिल्ड हो, डाइवर्सिटी बिल्ड हुई। यहाँ का अपना भी जो ज्योग्राफिकल है, क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी की वजह से एक यहाँ के पॉपुलेशन में भी काफ़ी है डाइवर्सिटी। तो ऑब्वियसली इतनी सारी जो डाइवर्सिटी होने के बाद भी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इतना बड़ा देश कैसे यूनाइट हो पाता है या है, तो इसके पीछे हम लोग एक बोल सकते हैं कि India की जो फिलॉसफी रही है, स्पिरिचुअल फिलॉसफी का जो डेवलपमेंट रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा हायर एंड मोरल और ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज़ पे रहा है। राइट फ्रॉम द बिगनिंग अगर आप देखें तो उपनिषद के टाइम से जितना भी हमारा फिलोसफिकल सिस्टम आया, वेदांता फिलॉसफी या जो भी सिक्स फिलॉसफी सिस्टम आए थे, फिर बुद्ध है या महावीर है, या medieval टाइम में आपका जो भक्ति काल है, भक्ति फेज है जिसमें बहुत सारे फिलोसफर हैं, लाइक कबीर हो गया, चैतन्य महाप्रभु, रामदास, तो ये सारे लोग अगर आप देखें तो इंडियन सोसाइटी को जो एक मोरल कंपास देते हैं वो कहीं ना कहीं एक बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्टेंस का कल्चर सिखाते हैं। और यही एक्सेप्टेंस है जो हमारा एक तरीके का स्ट्रेंथ बिल्ड करता है। और अगर हम लोग आज ग्लोबल पोजीशन पे बात करें तो यूनिटी इन डाइवर्सिटी एक हमारा काफ़ी बड़ा सॉफ्ट पावर है जो ग्लोबली रिकॉग्नाइज करता है। इट इज़ जस्ट कि वो हम लोगों ने यूनाइट करना सीखा, हर डाइवर्स चीज़ों को एक हायर फिलॉसफी पे यूनाइट किया। और ग्लोबली भी जो India को जो भी बड़े कंट्रीज़ हैं वो इसी तरीके से प्रोग्रेस करते हुए देखना चाहते हैं कि हमारा ये जो डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करने का कल्चर है यही फ्लोरिश करे, जिससे पूरे वर्ल्ड को एक पर्सपेक्टिव मिले। और एक वर्ल्ड, एक वर्ल्ड में जनरली जो डिवीज़न रहता है उसको बैलेंस भी India करता है अपने इस एक्सेप्टेंस के, आपका सॉफ्ट पावर जो आप बोलते हैं। इस फिलॉसफी से यूनिटी इन डाइवर्सिटी एक बहुत बड़ा स्ट्रेंथ इसलिए बोला जाता है। सो नाउ पॉइंट कम्स कि हम लोग का जो था कि ये डिबेट अभी जो बिगिन हुआ है कि हमें India रखना है, Bharat रखना है या दोनों जैसे चल रहा है वैसे रखना है। तो ऑब्वियसली हम लोग इस एक इस पे अभी कंक्लूजन तो देना मुश्किल है क्योंकि ये सोसाइटी लेवल पे डिबेट होगी, इट्स जस्ट क्रिएटेड। हाँ, लेकिन हम लोग क्या चूज करते हैं दिस विल शो कि हम लोग कैसा India का ड्रीम देखते हैं, which kind of India we want to develop in future. So obviously एक केयरफुल डिस्कशन चाहिए और ये देखने की ज़रूरत है कि अगर सिर्फ Bharat हम लोग नाम रखते हैं तो क्या हमारा सॉफ्ट पावर कम जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा? क्या सोसाइटी की जो एकता है, एकजुटता है, यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, ये कम जाएगी? क्या Bharat रखने से ये चीज़ें बढ़ भी जाएगी? हो सकता है कि आपका नेशनलिस्टिक फीलिंग बढ़ जाए या यूनिटी बढ़ जाए। फिर हो सकता है Bharat का एक अलग ग्लोबल प्रेजेंस बनने लगे, एक डिटरमिन्ड पावर की तरह लोग देखने लगे। तो ये सारे प्रॉस एंड कॉन्स ऑब्वियसली अपने अपने पहलू लोग देखेंगे, तभी एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे कि कैसा फ्यूचर India हम लोग बिल्ड कर रहे हैं। आप भी सोचिए, अपने लेवल पे थिंक ओवर कीजिए, आपके जो भी व्यूज़ हैं उसे कमेंट में लिखिए। I will like to read all this, I would like to read all those comment. So That's all. तो ये आपका जो टॉपिक है India और Bharat, ये आपका UPSC के GS 1 में आएगा, जो कल्चर का जो सेगमेंट है वहाँ पे कनेक्ट होगा। अभी एनालिसिस इसके और इवॉल्व होंगे, मैंने सिर्फ आपको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से चीज़ें डिस्कस किया ताकि आप कनेक्ट कर सको, और दैट्स ऑल।